Tax harvesting क्या होती है? आप अपने शेयर्स या mutual fund में अगर कुछ प्रॉफिट हुआ है तो उस पर आप tax harvesting किस तरह से करके अपना टैक्स रिड्यूस कैसे कर सकते हैं, ये इस वीडियो का टॉपिक है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि tax harvesting होता क्या है। यदि आपने कोई भी शेयर्स, mutual fund वगैरह में जो आपके इन्वेस्टमेंट थे उसमें यदि आपको कुछ प्रॉफिट हुआ है और वो प्रॉफिट इतना ज़्यादा है कि आपको उस पर टैक्स भरना पड़ेगा। मान लीजिए जैसे कि आपने कोई शेयर या mutual fund कुछ साल पहले खरीदे थे और अभी बेचे हैं और उस पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ है मान लीजिए पाँच लाख रुपए का, उसमें से पहला सवा लाख पर तो टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन बाकी का जो तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये जो बचा उस पर आपको साढ़े बारह percent long term capital gain tax भरना पड़ेगा। तो क्या इस टैक्स को किसी तरह से रिड्यूस किया जा सकता है? ये सारी चीज़ हम इस वीडियो में समझेंगे। तो tax harvesting का कॉन्सेप्ट क्या होता है? कॉन्सेप्ट ये होता है कि अगर किसी एक एसेट को आपने बेचा है, जैसे वो शेयर्स हो, mutual fund हो, और उससे आपको कुछ प्रॉफिट हुआ है जिस पे टैक्स देना पड़ रहा है, और यदि कोई दूसरा एसेट आपके पास है जो लॉस में चल रहा हो, तो आप वो लॉस वाले एसेट को अगर आप बेचते हैं तो वो इसका जो प्रॉफिट है जिस पे आपको टैक्स देना था और इस पे जो लॉस आपको आया है उससे आप उसको सेट ऑफ कर सकते हैं। ये सेट ऑफ की कुछ कंडीशंस हैं, वो मैं बताऊंगा। मान लीजिए आपने कुछ mutual fund बेचा और उस पर दस लाख का आपको प्रॉफिट हुआ, मान लीजिए, ठीक है, तो उसमें आपको आठ लाख पचहत्तर हज़ार रुपये पर आपको टैक्स भरना है, तो अब उस पर साढ़े बारह परसेंट के अमाउंट से अच्छा टैक्स बन जाएगा। लेकिन यदि आपके अकाउंट में कोई शेयर पड़े हैं, कोई शेयर पड़े हैं जो वो चाहे आप उनको थोड़ा और रखना चाहें या नहीं भी रखना चाहें, लेकिन उनमें कुछ लॉस हो रहा है, मान लीजिए कुछ चार पांच शेयर हैं जिनमें आपको पाँच छः सात लाख का कुछ लॉस हो रहा है, तो वो आप क्या करते हैं, लोग उसको tax harvesting कैसे करते हैं कि इकतीस मार्च से पहले, मान लीजिए तीस मार्च को, उनतीस मार्च को, वो देखते हैं कि जिन जिन में लॉस हो रहा है उनको वो बेचते हैं और अगले दिन फिर खरीद लेते हैं। तो इससे होता क्या है कि वो लॉस में सारे जो बेचे उनका जो लॉस होगा वो आपका यहाँ आपका जो गेन हुआ है उसके अगेंस्ट वो सेट ऑफ हो जाएगा, और अगले दिन आपने वापस खरीद लिए तो वो शेयर आपके पास पड़े रहे। लेकिन ये ध्यान रखें कि ये शेयर अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से रख रहे हैं तो, तो जो नए खरीद रहे हैं उनको भी लॉन्ग टर्म के हिसाब से रखें, कहीं ऐसा नहीं हो कि पहले वो लॉन्ग टर्म वाले थे बाद में वो शॉर्ट टर्म हो जाए और आपका जो जो टैक्सेशन वाला रेंज है वो साढ़े बारह परसेंट से बीस परसेंट पे चला जाए। तो स्पेशली ये चीज़ आपको पहली चीज़ ध्यान रखनी है। दूसरा है कि अगर आपका profit long term capital gain है और तो लॉस आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस भी हो सकता है और शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस भी हो सकता है, दोनों के अगेंस्ट आपको जो है राइट ऑफ मिल जाता है, सेट ऑफ मिल जाता है, ठीक है। लेकिन यदि आपका प्रॉफिट short term का है, जैसे कि mutual fund में या, या शेयर्स में आपने एक साल के कम पीरियड से पहले बेचा और उस पर आपको प्रॉफिट हुआ है, तो उसका आपको सेट ऑफ सिर्फ शॉर्ट टर्म में आपके जो शेयर्स और mutual fund हैं जो लॉस दिखा रहे हैं उनको बेच के ही आपको सेट ऑफ मिलेगा। अगर कोई शेयर आपका एक साल से ज़्यादा आपने होल्ड किया हुआ है और वो लॉस में है और उसको बेचा, तो उसका सेट ऑफ आपके जो शॉर्ट टर्म में जो प्रॉफिट हुआ है, आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन जो हुआ है, उसके अगेंस्ट सेट ऑफ नहीं मिलता है। I hope मैं क्लियर हूँ। फिर से मैं बता दूं, लॉन्ग टर्म में आपको प्रॉफिट हुआ है तो आप उसको शॉर्ट टर्म के लॉस या लॉन्ग टर्म के लॉस दोनों के अगेंस्ट आप सेट ऑफ कर सकते हैं। लेकिन शॉर्ट टर्म में अगर आपको प्रॉफिट हुआ है, एक साल से कम पीरियड वाला प्रॉफिट, तो उसको सिर्फ आप शॉर्ट टर्म के लॉस से ही सेट ऑफ कर सकते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट है जो बहुत लोग यूज़ करते हैं। कुछ लोग इसको अच्छा मानते हैं, कुछ लोग अच्छा नहीं मानते हैं। जो लोग अच्छा मानते हैं वो क्यों अच्छा मानते हैं कि मेरे को इस पर टैक्स देना पड़ता, अब ये जितना लॉस हो रहा है वो अगले दिन शेयर मैंने वापस खरीद लिए और वो लॉस जो है वो मैंने बुक कर लिया और वो सारा लॉस जो है वो मेरे प्रॉफिट के अगेंस्ट सेट ऑफ हो गया। और पहले मान लो मैंने शेयर सौ रुपये पे ख़रीदा था, अभी शेयर सत्तर पे चल रहा है, तो वो तीस का लॉस जो है वो इधर सेट ऑफ हो गया और अब मेरे पास शेयर जो है वो सत्तर के अमाउंट पे आ गए। अब मैं इसको फिर मैं लॉन्ग टर्म के लिए हेल्ड करूँगा और जो प्रॉफिट आएगा उस पर मैं लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन भरूंगा। कुछ लोग इसको अच्छा नहीं मानते हैं, वो इसलिए भी हो सकता है कि मान लीजिए पहले आपके ये शेयर जो हैं वो लॉन्ग टर्म वाले हों और आपने उसका सेट ऑफ लिया और फिर बाद में अगर आपने उसको जल्दी वापस भेज दिया शॉर्ट टर्म में, तो आपको साढ़े बारह परसेंट की बजाय शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे आपको बीस परसेंट टैक्स भी भरना पड़ सकता है। तो कुछ लोग इसको अच्छा मानते हैं, कुछ लोग नहीं मानते हैं। आप अपनी कंडीशन के हिसाब से आप खुद अपना इवेल्युएट करें कि कितना आपका प्रॉफिट है। नॉर्मली अगर आप zerodha वगैरह के साथ आप ट्रेड करते हैं, zerodha में आपका अकाउंट है, तो वो आपको आपके जो कंसोल होता है zerodha का, वहाँ पे आपको ये दिखाता है। आ, आप साल के आखिर में लगभग मार्च के एंड में आखिरी हफ्ते में आप देखें तो आपको बताएगा कि आपके पास क्या-क्या tax harvesting की अपॉर्चुनिटीज़ है और आप कितना टैक्स आप हार्वेस्ट कर सकते हैं उस अपॉर्चुनिटी से। तो वहाँ पे भी आप जो है वो देख के और कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा भी और कोई दूसरा ब्रोकर हो तो भी आप ये कैलकुलेशन कर सकते हैं, क्योंकि हर इंसान को मार्च के एंड में लगभग लगभग आइडिया लग जाता है कि भाई मेरा कितना प्रॉफिट बन रहा है और किन किन शेयर्स या mutual fund में मुझे लॉस हो रहा है, तो मैं कौन सा मैं बेचूं तो वो लॉस जो है वो मैं सेट ऑफ कर सकता हूं और फिर नेक्स्ट डे में लो प्राइस पे ही मैं इसे बाय कर सकता हूं। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आया होगा कि tax harvesting क्या होती है और शेयर्स और mutual funds में आप किस तरीके से आ, ये tax harvesting आप यूज़ कर सकते हैं। वीडियो अगर हेल्पफुल लगा हो तो एक थम्स अप दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye.